हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। आप किसी भी क्लास के हो, कोई दिक्कत नहीं। आज का जो टॉपिक है दोस्तों काफी महत्वपूर्ण है, द्रव चालित ब्रेक। यहाँ पर मैंने लिख रखा द्रव चालित ब्रेक किस प्रकार से काम करता है दोस्तों, है ना। ये दोस्तों आपके दैनिक जीवन में भी उपयोगी होता है। जैसे आप दोस्तों टू व्हीलर चलाते हैं, फोर व्हीलर चलाते हैं, तब वहां पर जो ब्रेक होता है दोस्तों किस प्रकार से काम करता है, तो उसी के बारे में अपन चर्चा करते हैं। जैसा कि दोस्तों आप लोग जैसे भी गाड़ी चला, चलाते हैं तो हल्का सा दोस्तों पुश करते हैं अपने पैर को और सीधा सा ब्रेक लग जाता है, है ना, जबकि पहिया इतना बड़ा होता है, ऐसा क्या होता है? तो वही ये सिद्धांत है दोस्तों अपन जो चर्चा करने वाले हैं। तो सबसे पहले समझे दोस्तों, जैसे कोई भी वाहन है उसका ये पहिया हो गया, ये पहिए का चित्र है, ठीक है, ठीक है दोस्तों, पहिए का चित्र बना हुआ है यहाँ पे। और दोस्तों यहाँ से पैडल है, ब्रेक पैडल, जहां से अपन ब्रेक लगाते हैं। चीजें समझिए, ये क्या है दोस्तों, ब्रेक पैडल है, जहां बी से दर्शाया गया ब्रेक पैडल को, ठीक है। और दोस्तों इसके बाद ये ब्रेक पैडल के बाद पहला यहाँ पे पिस्टन पी है, ठीक है, पहला पिस्टन है। इस पिस्टन को दोस्तों बल लगाने से खिसकाया जा सकता है, ठीक है, इतना क्लियर। यहाँ पर दोस्तों ब्रेक आयल भरा हुआ है, ब्रेक आयल भरा हुआ है, मतलब इसी आयल के वजह से क्रियाविधि संपन्न होती है। ब्रेक आयल, जैसे पिस्टन लगाए तो आयल इधर जाने की कोशिश करता है, ठीक है, ये क्या है दोस्तों, ब्रेक आयल भरा होता है। इसके बाद दोस्तों मैं बात करूं तो यहां पर दोस्तों दो पिस्टन लगे रहते हैं, P1 और P2। दो पिस्टन दोस्तों कौन कौन से लगे रहते हैं, P1 और P2। अब यहां पर दोस्तों एक स्प्रिंग लगी होती है, क्या होती है, स्प्रिंग लगी रहती है। ये चीज आपको देखिए दोस्तों, ये स्प्रिंग है, ठीक है, और स्प्रिंग के दोनों ओर ब्रेक शूज लगे रहते हैं, ठीक है, दो S1 और S2 यहाँ पर ब्रेक शूज है। इसी ब्रेक शूज के कारण दोस्तों जो पहिया होता है रुकता है, ठीक है। तो ये सामान्य परिचय हो गया। अब दोस्तों ये कैसे कार्य करता है, तो जैसे आप में आ गया कि ये है क्या, तो द्रव चालित ब्रेक है क्या, तो इसको इस प्रकार लिख सकते हैं कि इस ब्रेक के उपयोग से हम मोटर गाड़ियों, ट्रकों आदि भारी वाहनों के लिए हम कर सकते हैं। इस ब्रेक के उपयोग करके, करके हम कम बल से किसी भी मतलब बड़े गाड़ी जैसे मोटर है, वाहन है, है ना, ट्रक है, गाड़ियां हैं, तो इनको हम कम बल लगाकर रोक सकते हैं, ठीक है। इस तरह से आप इसको थोड़ा सा लिख सकते हैं कि द्रव चालित ब्रेक का उपयोग करके मोटर गाड़ियां, ट्रकों आदि भारी वाहनों में को हम दोस्तों रोकने के लिए करते हैं, है ना। और कितना भी गति हो दोस्तों उसको हम नियंत्रित कर सकते हैं, ठीक है। और दोस्तों ये जो द्रव चालित ब्रेक होता है पास्कल के नियम के आधार पर कार्य करता है, मतलब पास्कल के सिद्धांत के आधार पर कार्य करता है, क्योंकि दोस्तों ये पास्कल का अनुप्रयोग ही है। चीजें क्लियर। तो दोस्तों इसका उपयोग हम कहाँ करते हैं, भा, भारी वाहन है, है ना, गाड़ियां है, ठीक है, टू व्हीलर दोस्तों, फोर व्हीलर जो भी है, उन सभी पहियों में दोस्तों इसका प्रयोग करते हैं, ठीक है।
अब दोस्तों कार्य विधि यदि आपको लिखना है तो लिख सकते हैं, कार्य विधि कैसे कार्य करता है, ठीक है। छोटा सा टॉपिक है लेकिन जानना बहुत जरूरी है कार्य विधि। तो समझे दोस्तों कार्य विधि क्या है कि जब हम ब्रेक लगाते हैं, यहाँ पर देखिए दोस्तों, जब ब्रेक लगाने के लिए ब्रेक पेडल पर बल लगा, लगाते हैं, ठीक है, या ब्रेक लगाया जाता है, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों ब्रेक पेडल है तो इस पर अपन बल लगाएँगे। तो ब्रेक लगाने के लिए ब्रेक पेडल पर ब्रेक, बल लगाया जाता है। तो पिस्टन पी, यहाँ पर दोस्तों देखिए पिस्टन पी है, ये पिस्टन पी है, ये मुख्य बेलन के अंदर की ओर चलने लगता है, ये बेलनाकार पात्र है तो ये अंदर की ओर चलने लगता है, ठीक है। क्या कहा हमने दोस्तों, जब ब्रेक लगाने के लिए ब्रेक पैडल पर बल लगाया जाता है तो पिस्टन पी, कहां पर दोस्तों, पिस्टन पी मुख्य बेलन के अंदर की ओर चलने लगता है। इस समय पिस्टन पी द्वारा ब्रेक आयल का दाब आरोपित किया जाता है, मतलब दोस्तों पिस्टन पी पर है ना, यहां पर पिस्टन पी है आपके पास, तो इसके द्वारा ब्रेक आयल पर दोस्तों क्या लगाया जाता है, दाब लगाया जाता है, ठीक है। तो पास्कल के नियम के अनुसार दोस्तों जैसे हम दाब लगाते हैं तो यहां पर ये दोस्तों संचरण होता है P1 और P2, ठीक है। P1 और P2 दोस्तों क्या होते हैं, यहां तक जो दाब होता है P1 और P2 तक संचरित होते हैं, और P1 और P2 दोस्तों क्या होते हैं कि दूर जाने की कोशिश करते हैं, ठीक है। चीजें समझे कि जो आपका ये P है, यहां से दोस्तों नॉर्मल दाब लगाते हैं, इसकी अपेक्षा इसका क्षेत्रफल अधिक होता है। तो जैसे ही अपन देखते हैं दोस्तों कि यहां से जैसे हमने दाब लगाया तो ये द्रव का फैला हुआ, और जब दोस्तों द्रव फैले तो यहां पर लगा रहता है ब्रेक शूज, तो ब्रेक शूज भी क्या हो जाते हैं, फैल जाते हैं, ठीक है। ब्रेक शूज बाहर की ओर चलने लगते हैं, और ब्रेक शूज दोस्तों क्या करते हैं, पहिए के अंदर जो रिम होता है, ये रिम, ठीक है, पहिए के अंदर जो रिम होता है दोस्तों उसको दबाते हैं, जिससे पहिए की गति क्या हो जाती है, मंद पड़ जाती है, और दोस्तों है ना तेजी गति से दबाने से पहिया रुक जाता है। आप लोगों को थोड़ा सा अभी समझ में नहीं आया होगा, फिर से समझें कि दोस्तों जब ब्रेक, ब्रेक पैडल पर क्या लगाते हैं, बल लगाते हैं, ब्रेक लगाने के लिए ब्रेक पैडल पर बल लगाते हैं, तो दोस्तों जो बल होता है पिस्टन की सहायता से, है ना, ये पी द्वारा आरोपित किया जाता है, जिससे पिस्टन जो है अंदर की ओर गति करने लगता है। जब पिस्टन अंदर की ओर गति करता है दोस्तों तो इसमें जो ब्रेक आयल होता है, ब्रेक आयल भरा होता है, उस पर दाब लगता है, और जो पास्कल के सिद्धांत पर के आधार पर कार्य करता है। इसका संचरण दोस्तों P1 और P2 तक होता है, है ना, कहां तक, P1 और P2 तक होता है। संचरण के कारण दोस्तों इनका फैलाव होता है, और फैलाव होने से P1 और P2 दूर जाते हैं, और इनके दूर जाने से दोस्तों जो आपका ब्रेक शूज S1 और S2 दो लगे होते हैं, तो दोस्तों वो क्या होते हैं कि पहिए में लगे रिम से जाकर के चिपकने लगते हैं, या दोस्तों पहिए पर लगे रिम के पास जाकर, है ना, रिम की गति को मंद कर देते हैं, जिससे पहिए का गति मंद हो जाता है। और जैसे दोस्तों ब्रेक पैडल हटाते हैं तो पुनः दोस्तों दाब कम हुआ तो ये जो स्प्रिंग होता है, स्प्रिंग पुनः ब्रेक शूज को दोस्तों खींच कर रखता है। ये स्प्रिंग का काम यही होता है दोस्तों, जैसे यहाँ से दाब कम होता है S1 और S2 को दोस्तों रिम से बाहर कर देता है। क्लियर है, चीजें समझ रहे हैं बात को?
मैं क्या कहना चाहता हूँ कि दोस्तों जब हम आसानी से कम बल लगाते हैं तो पिस्टन अंदर की ओर गया, पिस्टन के जाने से दाब बढ़ा, दाब के कारण पी वन और पी टू में फैला हुआ, पी वन और पी टू में फैला होने के कारण दोस्तों सूज, यहाँ ब्रेक सूज दो एस वन और एस टू रिम के पास जाकर चिपकते हैं और चिपकने के कारण दोस्तों पहिए की गति मंद हो जाती है और इस प्रकार से पहिया रुक जाता है, धीरे धीरे करके रुक जाता है। क्लियर दोस्तों? तो आशा करता हूँ समझ में आ गया होगा। और दोस्तों अपना एक और टॉपिक है, इसको भी अपन इसी वीडियो में चर्चा कर लेते हैं, द्रव चालित लिफ्ट। अब द्रव चालित लिफ्ट दोस्तों इसकी सहायता से क्या करते हैं दोस्तों, इसकी सहायता से हम किसी भी भारी वाहन को आसानी से कम बल से ऊपर उठा सकते हैं। जैसे यहाँ पर दोस्तों एक कार खड़ा है, इसको हम कम बल की सहायता से इसको ऊपर कर सकते हैं। जैसा कि दोस्तों आप लोगों ने देखा होगा कभी किसी भी मतलब कार जहाँ धुलाई होती है दोस्तों, वहाँ पर कार ले जाकर खड़ा कर दिया जाता है और फिर अचानक से कार को ऊँचा कर दिया जाता है और कार को ऊँचा करके फिर वहाँ धुला जाता है, है ना, स्टैंड में खड़ा किया जाता है। तो आप लोगों ने देखा होगा, तो वहाँ पर दोस्तों ये द्रव चालित लिफ्ट ही प्रयोग होता है, द्रव चालित लिफ्ट, है ना। किसी भारी वाहन को धोना है, जैसे बस है दोस्तों, उसको ऊंचाई तक ले जाना, तो पहले बस खड़ा होता है उस मतलब आपके जो मशीन होता है उस पर, और दोस्तों फिर द्रव चालित लिफ्ट की सहायता से उसको ऊंचाई तक ले जाया जा सकता है। तो ये दोस्तों है ना पास्कल के नियम पर आधारित है या पास्कल के सिद्धांत पर आधारित है। तो यह लिख सकते हो कि यह पास्कल के नियम पर आधारित एक ऐसी युक्ति है जिसकी सहायता से दोस्तों भारी वाहन, जैसे आपका भारी वाहन है, भारी वाहन को जैसे कार, जीप आदि को कम बल लगाकर ऊपर उठाने में इसका प्रयोग किया जाता है। ठीक है, इमारत अथवा ब्रिज निर्माण में दोस्तों है ना वस्तुओं को उठाकर आवश्यक ऊंचाई तक ले जाने में भी हम इसका प्रयोग करते हैं। ठीक है, जैसे भारी वस्तु है उसको हम एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाना चाहते हैं तो दोस्तों उसको हम आसानी से उठा सकते हैं पास्कल के सिद्धांत के अनुसार। तो द्रव चालित लिफ्ट जो होता है दोस्तों वो भी पास्कल के सिद्धांत के अनुसार कार्य करता है। तो जैसे दोस्तों कैसे हम समझेंगे, जैसे यहाँ पर अभी कोई बल नहीं लगाया गया तो नॉर्मल मान के चलते हैं कि ये पिस्टन यहाँ पे होता और यहाँ पे ऐसा होता और यहाँ पर दोस्तों वाहन खड़ा रहता, ठीक है, और ये पूरा नीचे तक होता क्योंकि दाब नहीं लग रहा है। और जैसे दोस्तों यहाँ पर बल लगाया गया, बल बल लगाते हैं, क्या लगाते हैं, नॉर्मल बल लगाते हैं दोस्तों, ये थोड़ा सा सकरा होता है, नॉर्मल बल लगाते हैं, ये सकरा होता है, ये चौड़ा होता है, ठीक है, नॉर्मल बल लगाते हैं दोस्तों तो इसका दाब का प्रसार इधर होता है, है ना। यहाँ पर जो इस पे द्रव भरा होता है दोस्तों ये इधर चलता है और द्रव जो यहाँ पर दाब लगता है यानी द्रव के द्वारा, तो दोस्तों ये इस पिस्टन पर लगाता है और इस पिस्टन की सहायता से है ना बल यहाँ पर लगता है और दोस्तों आसानी से जो कार है, वाहन है, ऊपर उठ जाता है। क्लियर है, चीजें समझ रहे हो आप लोग। हम यहाँ पर दोस्तों पिस्टन, यहाँ पर पिस्टन पी वन दे दे, ठीक है, इसको पिस्टन पी टू दे दे दोस्तों, है ना। यहाँ पर बल लग रहा है एक, यहाँ से F2 बल लग रहा है, यहाँ ऊपर से दोस्तों F1 बल लग रहा है, ठीक है ना। तो ये चीजें क्लियर हो गई। अब दोस्तों अपन यदि कहें कार विधि तो आसान से आप लिख सकते हो यार कि जब हम किसी वाहन को उठाना चाहते हैं तो यहाँ पर दोस्तों पिस्टन P2 पर उसे रख देते हैं, है ना। फिर दोस्तों आपके पास दो नली रहती हैं जिन पर द्रव चालित द्रव होते हैं, एक पर पिस्टन P1 लगा रहता है, दूसरे पर पिस्टन P2 लगा रहता है। पिस्टन दोस्तों P1 पर हम आवश्यक बल लगाते हैं, नॉर्मल बल लगाते हैं। दोस्तों ये जो दाब होता है, यानी जो लगाया गया दोस्तों बल होता है, उसमें एक दाब होता है। दाब के कारण दोस्तों द्रव पर भी दाब क्या होता है, गति करने लगता है। और ये द्रव दोस्तों कहाँ पर बल लगाता है, तो दूसरे पिस्टन पर लगाता है, P2 पर। और जैसे ही बल लगाता है दोस्तों तो पिस्टन क्या होता है, ऊपर की ओर उठता है, चीजें समझ रहे हैं, और वाहन भी क्या होता है, आसानी से ऊपर उठ जाता है। तो इस प्रकार दोस्तों आप लोगों ने समझ लिया द्रव चालित लिफ्ट और द्रव चालित ब्रेक। ये इलेवेंथ क्लास के लिए काफी महत्वपूर्ण है। और बाकी दोस्तों आप किसी भी क्लास में हो यार, ज्ञान की चीजें तैयारी कर लो, अच्छा होगा, ठीक है। चित्र बना लेना और आप लोग अपने बुक से लिख लेना दोस्तों। मेरा काम था समझाना, मैंने समझा दिया। आशा करता हूं अच्छा लगा तो लाइक कर देना और दोस्तों सर भी शेयर कर देना। चलते हैं दोस्तों, मिलेंगे अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।